शनिवार को करें तेल और उड़द की दाल का यह अचूक उपाय। शनि की ढैया समेत इन परेशानियों से मिलेगा छुटकारा। सप्ताह का शनिवार का दिन सूर्य पुत्र भगवान शनिदेव को समर्पित है। आज के दिन शनि महाराज की विधि पूर्वक पूजा करनी चाहिए। साथ ही पीपल के पेड़ के नीचे दिया जलाना भी फलदायी माना जाता है। मान्यताओं के मुताबिक शनिवार के दिन शनिदेव को सरसों का तेल और काला तिल अर्पित करना चाहिए। इससे सूर्य पुत्र काफी प्रसन्न होते हैं। शनिदेव की कृपा दृष्टि से भक्तगण रंग से राजा बन सकते हैं, लेकिन जिस पर शनि दोष होता है वह कई परेशानियों से जूझता रहता है। ऐसे में अगर आप भी शनि दैया समेत कई दुखों को झेल रहे हो तो शनिवार के दिन इन विशेष उपायों को जरूर करना चाहिए। अगर आप आज के दिन किसी इंटरव्यू, मीटिंग या किसी अन्य काम के लिए बाहर जा रहे हो तो अपने काम में सफलता सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको नीले रंग के कपड़े पहनकर जाना चाहिए। लेकिन अगर आप किसी नियम के चलते नीले रंग के कपड़े पहनकर ना जा पाए तो आज के दिन एक नीले रंग का रुमाल अपने पास जरूर रख ले। अगर आप अपनी एजुकेशन को लेकर ठीक से कोई फैसला नहीं ले पा रहे हैं तो आज के दिन आपको देसी घी का दिया जलाकर माँ सरस्वती की आरती करनी चाहिए और उन्हें पुष्प अर्पित करने चाहिए। साथ ही विद्या यंत्र धारण करना चाहिए। अगर आप अपने काम में दूसरों को प्रभावित करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने नहाने के पानी में थोड़ा सा सफेद चंदन डालकर नहाना चाहिए। अगर आप विदेश जाना चाहते हैं लेकिन आपको किसी प्रकार की परेशानी का सामना करना पड़ रहा है तो आज के दिन आपको एक नीले रंग का धागा लेकर उसमें 11 गांठ लगानी चाहिए। साथ ही हर बार गांठ लगाते समय राहु का मंत्र बोलना चाहिए, ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम स राहवे नमः। इसके बाद उस धागे को अपनी बाजू पर बांध ले या गले में पहन ले। अगर आप कोर्ट कचहरी से जुड़े किसी मामले में बुरी तरह से फंसे और इससे पीछा छुड़ाना चाहते हैं तो आज शनिवार के दिन थोड़ी सी उड़द की दाल लेकर पीपल के पेड़ के पास जमीन में दबा दे। फिर पीपल के पेड़ के सामने दोनों हाथ जोड़कर अपनी परेशानी से छुटकारा पाने के लिए प्रार्थना करें। अगर आप अपने जीवन में बार बार आती परेशानियों को दूर करना चाहते हैं तो उसके लिए आज के दिन स्नान आदि के बाद शनिदेव के इस मंत्र का एक माला यानी 108 बार जप करना चाहिए। मंत्र इस प्रकार है, ओम सम शनेश्वराय नमः। अगर आप अपनी कार्य क्षमता को मजबूत करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अर्जुन के पेड़ को नमस्कार करना चाहिए और संभव हो तो उसकी जड़ में जल चढ़ाना चाहिए।
अगर आपके जीवन में आर्थिक रूप से अस्थिरता बनी हुई है तो आज के दिन आपको राहु के आधिपत्य वाले आठ मुखी रुद्राक्ष की पूजा करके उसे धारण करना चाहिए। अगर आप शनि की दैया के प्रभाव से बचना चाहते हैं तो आज के दिन एक कटोरी में सरसों का तेल लेकर उसमें एक रुपये का सिक्का डालें। अब उस कटोरी में अपना चेहरा देखने की कोशिश करें और फिर उस तेल को सिक्के समेत शनि का दान लेने वाले यानी किसी डाकोत को दान में दे दे। ये क्रिया आप आज शनिवार से शुरू करके अगले सात शनिवार तक जारी रखेंगे तो और भी शुभ फलदायी होगा। बाकी आपकी इच्छा पर निर्भर करता है। अगर आप अपनी भागदौड़ वाली ज़िंदगी में थोड़ी स्थिरता बनाना चाहते हैं तो आपको किसी एक नई कोपल की या पेड़ पर आई नई पत्ती की रोली चावल से पूजा करनी चाहिए और उसे हाथ जोड़कर प्रणाम करना चाहिए। अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन एक सफ़ेद चंदन की गोली लेकर अपने पास रखनी चाहिए और उसे अगले 27 दिनों तक अपने पास ही रखना चाहिए। अगर आप चाहे तो उस चंदन की गोली को धागे में पिरोकर गले में भी पहन सकते हैं। आज के दिन थोड़ी सी साबुत उड़द की दाल में दो चार बूंद सरसों का तेल मिलाकर शनिदेव के मंदिर में रख आए। अगर घर के आसपास शनिदेव का कोई मंदिर न हो तो पीपल के पेड़ के नीचे रख आए। आज के दिन ऐसा करने से आपको किसी क्षेत्र विशेष में प्रसिद्धि पाने से कोई नहीं रोक सकता। अगर आप शनिदेव के सच्चे भक्त हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट में जय शनिदेव अवश्य लिखे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद। जय शनिदेव।